गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है स्टडी कैपिटल में। जैसे कि हम लोग डेली 5:45 पे 5:45 में शाम को पीवाईक्यूज को लेके जुड़ रहे हैं, जो भी GEOGRAPHY से रिलेटेड है CUET PG 2024 के एग्जाम के लिए। और आपके पास सात आठ दिन का ही समय बचा है और पाँच ही दिन आप उसको कंसीडर कर सकते हो, पाँच दिन है तो उस पर जितने जो भी क्वेश्चंस हैं हम उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और क्वेश्चंस नंबर बढ़ाने से ज़्यादा बेटर जो मेरा फोकस रहता है कि हम उस क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी टॉपिक है उसको प्रॉपरली रिवाइज करें, तो हम यहाँ पे उसको देखेंगे। तो आप सभी लोग जुड़ जाइए। Good evening, good evening to all. और मैंने जैसे बोला था कि जो 2023 CUET PG 2023 के 25 क्वेश्चन बाकी थे वो हम आज यहाँ पे सॉल्व करेंगे और होपफुली आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी और आप लोग कमेंट बॉक्स पे लिख के बता सकते हैं कि हाँ ठीक चल रहा है या क्या है, है ना। और बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत लोगों ने CUET PG 2023 का पेपर सॉल्व किया होगा, लेकिन हम सब आ, मतलब एक मेजॉरिटी को ध्यान में रखते हुए चीज़ें कर रहे हैं, तो हम जो मेरा एक शेड्यूल है उसको फॉलो कर रहा हूँ मैं, ठीक। तो आप यहाँ पे उसको देखते चले। ओके, तो सबसे पहले हम पहले क्वेश्चन पे बढ़ेंगे और यहाँ पे आप देख पा रहे हो पहला क्वेश्चन मैच दी फॉलोइंग से आया है, ठीक है। जहाँ पे आपको क्या दिया गया है, आपको उद्योग है और यहाँ पे आपका क्या है, अवस्थिति, ठीक, कहाँ पे लोकेटेड है, ठीक, क्या है आपका इंडस्ट्री और लोकेशन आपको मैच करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे iron, steel, aluminium, copper smelting और जूट को लेकर दिया है। अब आपको मान लीजिए कोई भी एक पता है, खेतरी माइंस होपफुली आप सबको याद होगा, हमने पढ़ा है कॉपर के लिए, तो आपका खेतरी माइंस जो है वो क्या है, कॉपर के लिए, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ से सही हो जाएगा, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो सी का फोर्थ किसमें दिया है, तो आपको सबसे पहले वो ढूंढना है। तो आपके दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएंगे और आपके दो ऑप्शन में सी का फोर दिया गया है, ठीक है। अब मान लो कोई भी एक आपको पता है, डी का अगर आपको पता है, डी जो बजबज है ये आपका कहाँ पे है, जो 24 साउथ परगना डिस्ट्रिक्ट है वेस्ट बंगाल का, वहां पे आपको बजबज है जो कि जूट के लिए फेमस है, तो आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो इसके लिए हो जाएगा। तो डी का सेकंड किसमें दिया है ये, तो आपका ये आंसर सही हो जाएगा, ठीक। तो आपको एलिमिनेशन लगाना है, बार बार मैं बोल रहा हूं, तो मोस्ट बहुत सारे क्वेश्चन एलिमिनेशन के थ्रू आप फाइंड आउट कर पाओगे। तो यहाँ पे देख सकते हो, तो लॉ इस्पात जो है वो आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, जो राउरकेला है, ठीक है, राउरकेला आपका। और एल्यूमिनियम जो है वो रेणुकूट यूपी में जो है आपका, तो यहाँ पे एल्यूमिनियम हो जाएगा। और हिंडाल्को वहाँ पे है रे, रेणुकूट में, तो हिंडाल्को मतलब जो एल्यूमिनियम कंपनी है, हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कंपनी। तांबा प्रगलन जो है वो आपका खेतरी माइंस होगा राजस्थान, ठीक है। और फिर उसके बाद आपका ये बजबज जो है ये आपका वेस्ट बंगाल में है, जो कि जूट के लिए फेमस है, ठीक, ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है।
ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे हम लोग, यहाँ पे देखेंगे। और दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, who wrote 17 volumes of Geographica, Geographica के 17 खंडों की रचना किसने की है? तो ये क्वेश्चन 2022 में भी आया था और 2023 में भी। आज के जो 25 क्वेश्चन है इसमें मैंने देखा कि ज़्यादातर क्वेश्चन जो है वो आपके या तो ज्योग्राफिकल थॉट से है या फिर प्रैक्टिकल के सेक्शन से है। ठीक, तो आपकी काफ़ी चीज़ें कवर होंगी, रिवाइज होंगी। तो जो 17 वॉल्यूम्स ऑफ ज्योग्राफिका है किसने लिखा है आप सबको बताना है। तो बिल्कुल सही है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, स्ट्रैबो ने लिखा है आपको ज्योग्राफिका, जो कि 2022 और 23 दोनों में ये क्वेश्चन आया है। ठीक, जबकि टॉलमी की बुक है the Almagest, the Syntaxis, the Optics, the Tetrabiblos, ये सारी चीजें हैं। ठीक, हम इसको अभी देखेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले स्ट्रैबो के बारे में। तो रोमन ज्योग्राफर में हमें दो नाम आते हैं, एक स्ट्रैबो और एक आपके टॉलमी। ठीक है, दो नाम सबसे मुख्य है जो हम यहाँ पे पढ़ते हैं। तो यहाँ पे स्ट्रैबो से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, तो स्ट्रैबो जिनको हम रीजनल GEOGRAPHY के फाउंडर भी आ, मानते हैं, और इन्होंने कोरोलॉजिकल साइंस के बारे में बात की है। ठीक है, कोरोलॉजिकल साइंस जो सबसे पहले आ, मतलब रीजनल GEOGRAPHY की जिसने बात की है वो कोरोलॉजी। और ये क्वेश्चन आता है, मैंने बहुत बार क्लास में बोला है, कोरोलॉजी से रिलेटेड तीन नाम याद रखने हैं। एक तो आपके स्ट्रैबो हैं, ठीक, एक आपके स्ट्रैबो हो गए, ठीक है, एक आपके इमैनुअल कैंट हो गए, और एक आपके क्या है, हेटनर। ठीक, ये तीन नाम है जो आपके कोरोलॉजी साइंस से यानी कि रीजनल GEOGRAPHY से रिलेटेड है, ये आपको ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन भी आता रहा है। ठीक, हम आगे बढ़ेंगे स्ट्रैबो के बारे में। तो इन्होंने 43 वॉल्यूम 43 खंडों में हिस्टोरिकल मेमोयर नाम की पुस्तक लिखी है, और 17 खंडों में इन्होंने ज्योग्राफिका, ज्योग्राफिकल ट्रिटीज या जनरल ट्रिटीज, तीनों एक ही पुस्तक के नाम है, तो ये भी इन्होंने लिखा है। जहां पे इन्होंने पहले दो खंडों में वॉल्यूम फर्स्ट और सेकेंड में इंट्रोडक्टरी पार्ट है, थर्ड और 3 से लेके 10 तक यूरोप के बारे में लिखा गया है, 11 से 16 जो है एशिया के बारे में, और 17वां जो खंड है वो आपका लीबिया यानी अफ्रीका कंटिनेंट के बारे में लिखा है। ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which one of the following approach attempts to achieve the following objective. निम्नलिखित में से किस उपागम का उद्देश्य जो है वो निम्नलिखित है। क्या उपागम कह रहा है? To define the cognitive environment which determines the decision making process of man. ज्ञानात्मक पर्यावरण को परिभाषित करना जो मानव की निर्णय निर्धारण प्रक्रिया को नियत करती है। ठीक, ठीक है, तो ये क्या है आपका बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या आप लोग चैट बॉक्स पे लिख रहे हो सर लास्ट स्टेज क्या है, किस चीज का लास्ट स्टेज क्या है, I don't know. ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है आपका डिसीजन मेकिंग से आ गया ना, ये डिसीजन मेकिंग ये किससे संबंधित है, ये आपके बिहेवियरलिज्म से संबंधित है। ठीक है, ये आपका यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है बिहेवियरलिज्म यानी कि व्यवहारवाद से संबंधित है, ये हमने क्लास में पढ़ा है अगर आपको ध्यान हो। यहाँ पे हम पढ़ेंगे बिहेवियरलिज्म के बारे में, व्यवहारवाद के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हो बिहेवियरलिज्म कब आया, जब आपका ठीक है, जब ये आपको आया कि क्या कहते हैं पॉजिटिविज्म जब आ रहा है तो पॉजिटिविज्म में क्या किया गया, जो प्रत्यक्ष, जो आपका प्रत्यक्षवाद आया उसमें क्या किया गया कि ह्यूमन को बिल्कुल नकार दिया गया, ठीक है, मानव की कोई स्थान, कोई स्थान नहीं दिया गया, तो उसके अगेंस्ट आपको बिहेवियरलिज्म आया, डिस विद डिससेटिस्फिक्शन ऑफ पॉजिटिविस्ट और वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें लिखी हैं और इसमें हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे। <clears throat> ये ऑब्जेक्टिव है, ये कुछ ऑब्जेक्टिव है जो आपको ध्यान रखना है और आपको क्लास में पढ़ाएगा। और इधर जो सेकंड ऑब्जेक्टिव है यही क्वेश्चन में आया है, ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। टू डिफाइन द कॉग्निटिव यानी जो सब्जेक्टिव इन्वायरमेंट है in the process of decision making, ठीक, ये है। बाकी ऑब्जेक्टिव्स भी ध्यान रखने हैं। क्वेश्चन में चार स्टेटमेंट दे देगा और कहेगा कि कौन सा स्टेटमेंट जो है बिहेवियरलिज्म से रिलेटेड है या कौन सा स्टेटमेंट नहीं है, तो एक दो वर्ड प्ले करेगा बस आपको, ठीक। तो आपको ये ध्यान रखना है। इसको मैं रिवाइज नहीं कराऊंगा आप ये, क्योंकि काफ़ी टाइम लगेगा इसमें। यहाँ पे और भी चीज़ें दी गई हैं, इधर भी आप देख सकते हो, ठीक। इसके बाद आता है आपका नेक्स्ट क्या है, थीमेटिक टाइप ऑफ मैप। ये प्रैक्टिकल से रिलेटेड है। Thematic type of map is based on which one of the following. तो ये आपको प्रैक्टिकल क्लास में मैंने वर्बली बताया है, ये क्वेश्चन स्लाइड्स में लिखा नहीं था पर आपको याद होगा तो मैंने बताया था। मैप को हम स्केल के आधार पर डिवाइड करते हैं और हम आ, दो तरीके के और मैप होते हैं, एक जनरल पर्पस मैप और एक थीमेटिक मैप। जनरल पर्पस जो जनरल मैप होते हैं जो पर्टिकुलर थीम बेस्ड नहीं होते हैं, जैसे कि टोपोशीट, वो जनरल पर्पस है, उसमें ह्यूमन एस्पेक्ट्स भी दिखेगा, फिजिकल एस्पेक्ट्स भी दिखेगा। लेकिन कुछ होते हैं जो थीम बेस्ड होते हैं। मैंने आपको मैप शो किए थे जो मैंने बनाए थे, तो उसी में आप यहाँ पे देखोगे तो थीमेटिक टाइप ऑफ मैप क्या है, जो विषयगत, मतलब यहाँ पे लिखा ही है जो विषयगत हो, मतलब थीमेटिक प्रकार के मानचित्र जो है वो किस पे होते हैं, वो जानकारी के प्रकारों के आधार पर है। टाइप्स ऑफ इंफॉर्मेशन वो क्या कैरी कर रहे हैं, मतलब कि क्लाइमेट मैप है, पॉपुलेशन मैप है, किस चीज़ के लिए, तो पर्टिकुलर थीम बेस्ड मैप होता है, that is called thematic map. Scale के आधार पे हमने दो तरीके का पढ़ा है, स्मॉल स्केल मैप और large scale map. Small scale में हमने पढ़ा है वर्ल्ड और एटलस, वर्ल्ड वॉल मैप मतलब, और ये एटलस मैप, ठीक। और लार्ज स्केल में हमने क्या पढ़ा है, हमने कैडेस्ट्रल मैप पढ़ा है और टोपोशीट पढ़ी है, ठीक है, ये आपको ध्यान होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following can not be shown on the Mercator's projection. तो निम्नलिखित में से कौन सा मार्केटर्स प्रोजेक्शन में शो नहीं होता है? तो मार्केटर्स प्रोजेक्शन में कौन सा शो नहीं होता है, अगर आपको याद हो तो मार्केटर प्रोजेक्शन जो है निम्नलिखित में से किसको मार्केटर प्रक्षेप पर नहीं दर्शाया जा सकता। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बोला था आ, कि मतलब क्या है, क्या ये क्वेश्चन आता है, ठीक है, अभी आपको याद भी आएगा। तो जो आपका पोल है मार्केटर प्रोजेक्शन में हम ध्रुवों को नहीं दर्शाते हैं, क्यों? क्योंकि जब हम मैप बनाते हैं या प्रोजेक्शन बनाते हैं, अगर हम ध्रुव को रखेंगे 90 डिग्री रखेंगे तो उसकी वैल्यू इनफिनाइट हो जाएगी, तो हम लाइन ड्रॉ नहीं कर पाएंगे, पोल की लाइन ड्रॉ नहीं कर पाएंगे। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है।
यहाँ पे हम मार्केटर्स प्रोजेक्शन के बारे में पढ़ेंगे जो हमने एनसीईआरटी में पढ़ा था। तो नाइन, 1569 में ये मार्केटर, अ, गैरडस कार्मर के द्वारा ये डेवलप किया गया, which is based on the mathematical formula, ठीक है। ये एक ऑर्थोमॉर्फिक प्रोजेक्शन है जहां पे शेप बिल्कुल सही रहता है, शेप में डिस्टॉर्शन नहीं होता है। और जैसे जैसे आप पोल्स की तरफ बढ़ते हो, जो दो पैरेलल है, मतलब कि दो पैरेलल्स के बीच में क्या है आपका, अ, डिस्टेंस बढ़ता चला जाता है, ठीक है। दो पोल्स के बीच में डिस्टेंस बढ़ता चला जाता है, ये गैप बढ़ता चला जाता है, ठीक। और ये सारी चीजें यहाँ पे दी गई हैं, हमने इसको पढ़ा है क्लास में ध्यान से, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको क्या है 70 डिग्री दिया है, तो ये 89 डिग्री तक जा सकता है, पोल हम यहाँ पे नहीं दिखा पाएंगे, ठीक है। तो ये आपको चीज दी गई है जो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। इसकी प्रॉपर्टीज में आओगे तो प्रॉपर्टीज में ये सारी चीजें लिखी हैं जो क्लास में आपको बताया गया है। ये, ये यहाँ पे देख सकते हो, ये भी क्लास में बताया गया है, ये मैंने हाईलाइट किया है। लिमिटेशन में क्या है, poles in this projection can not be shown as 90 degree parallel and meridian touching them are infinite. तो हम पोल्स को शो नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the longitudinal profile of a river will give information about presence of, जो एक नदी की अनुदैर्ध्य परिच्छेदिका की उपस्थिति की जानकारी प्रदान करती है। तो हम लॉन्गिट्यूडनल प्रोफाइल से, आ, हम किस चीज का आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं, तो हम रैपिड्स का आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे दो क्वेश्चन आते हैं कि लॉन्गिट्यूडनल प्रोफाइल क्या होता है रिवर का और छिपरिकाएं क्या होती हैं यानी रैपिड्स क्या होते हैं। अगर आपको याद हो तो छिपरिकाएं क्या है या रैपिड क्या है, जो बहुत छोटे छोटे हाइट में वाटरफॉल हमने पढ़ा ना, तो जो बहुत जंपिंग करते करते वाटरफॉल आगे बढ़ता है तो वो क्या है आपका रैपिड्स कहलाता है। और लॉन्गिट्यूडनल प्रोफाइल क्या है, यहाँ पे आप देखोगे तो the long, long profile shows the gradient of a river as it journey from source to mouth. तो जहां से रिवर ओरिजिनेट हो रही है और जहां तक जा रही है उनके बीच में क्या चेंजेस आ रहा है एलिवेशन को लेकर, तो इन्हीं में आपका रैपिड भी बनेगा। इससे हम ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, in which of the following method of surveying the location of the objects sighted is at the intersection of the rays drawn from the two points. निम्न सर्वेक्षण विधियों में से किसमें दिखाई देने वाली वस्तुओं की स्थिति दो बिंदुओं से खींची गई रेखाओं के प्रच्छेद, प्रतिच्छेदन पर होती है। मतलब कि एक आपका ये पॉइंट है और एक आपका ये एक पॉइंट है, ठीक, एक लाइन ये और एक लाइन ये, तो इनके इंटरसेक्शन से कौन सा बन रहा है, तो वो आपका क्या है, इस तरीके का मेथड हमने किसमें पढ़ा है, इंटरसेक्शन मेथड कहाँ यूज होता है, प्लेन टेबल सर्वे में यूज होता है। तो जो आपका प्लेन टेबल सर्वे वहां पे इंटरसेक्शन मेथड यूज होता है। इसको थोड़ा सा हम एलेबरेट करेंगे और समझेंगे तो सब अपने जो हमने प्लेन टेबल पढ़ा है उसमें इसको एड ऑन करेंगे।
प्लेन टेबल सर्वेइंग आपको सबको याद होगा इस तरीके का कुछ इमेज। और प्लेन टेबल सर्वेइंग में चार तरीके के मेथड होते हैं, ठीक है। प्लेन टेबल सर्वेइंग में रेडिएशन, इंटरसेक्शन, रिसेक्शन और ट्रेवर्सिंग। अब ये होते क्या है ये हम जानेंगे आगे एक एक करके। ये आप देख सकते हो प्लेन टेबल सर्वे, ठीक। सबसे पहला आता है रेडिएशन। रेडिएशन क्या होता है, यहाँ पे ये टेबल फिक्स कर दी गई, ठीक, ये टेबल फिक्स है, यहाँ पे आपका ये टेबल सेंटर फिक्स है। आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, रेडिएशन मेथड में क्या है, in this plane table is located at one point. Plane table जो है वो एक पॉइंट में लोकेटेड है एज ओ, जैसे यहाँ पे ओ से दिखाया गया, as shown in figure, and perform the whole from that point. और जो भी है सारे हम यहाँ पे क्या है, हमने रॉड रखा एक, यहाँ पे एक रॉड रखा, हम इसी पॉइंट के रिस्पेक्ट में सबको मेजर कर रहे हैं। From point O side the points A, B, C, D, E using alidade locate and plot the points as A, B, C, D. तो हम लोग यहाँ पे रेडिएशन में क्या है, टेबल फिक्स है आपकी और उसके थ्रू चारों तरफ हम रेडिएशन कर रहे हैं, मतलब पॉइंट्स को लोकेट कर रहे हैं। तो ये रेडिएशन मेथड है, ठीक है, जहाँ पे टेबल फिक्स है। जबकि इंटरसेक्शन मेथड क्या है, यहाँ पे आप देखोगे तो इंटरसेक्शन मेथड क्या है, यहाँ पे आपके दो प्लॉट, दो टेबल पॉइंट है, एक ये और एक ये। मतलब in this method we can locate the point by plotting two rays from two known station. तो दो नोन स्टेशन है हमारे पास as shown in figure P और ये क्यू। तो हमारे पास दो नोन स्टेशन है, हम यहाँ से क्या कर रहे हैं, हम अपनी दो टेबल को शिफ्ट प्लेस कर रहे हैं, लोकेट कर रहे हैं। First the equipment is placed on P, पहले हमने पी पे रखा, and plot line by sighting the station A B and Q. तो हमने फिर ए बी और क्यू को साइट किया, ठीक। फिर हमने ओ पे अपना क्या है प्लॉट, क्यू पे अपना टेबल को प्लॉट रखा, शिफ्ट किया, और हमने फिर वहां से ए बी और फिर पी को फिर से प्लॉट कर रहे हैं। तो ये हमारा यहाँ पे क्या है, इंटरसेक्शन मेथड में आप टेबल को दो पॉइंट्स पे रख रहे हो और यही क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, ये आपको यहाँ से समझना है। नेक्स्ट मेथड क्या है, नेक्स्ट मेथड है ट्रेवर्सिंग मेथड। ट्रेवर्सिंग मेथड में आप देख पा रहे हो यहाँ पे टेबल को मल्टीपल पॉइंट्स में रखा गया। So traversing is the connection of series of straight line. In the case of traversing the plane table is located at one point for supposing A as shown below. तो मान लो हमने टेबल को यहाँ पे रख दिया, ठीक है। Then shift the plane table to point B, फिर हम बी पे ला रहे हैं, फिर सी पे ले जा रहे हैं, फिर डी पे ले जा रहे हैं और सारी चीजों को मेजर कर रहे हैं। तो यहाँ पे ट्रेवर्सिंग में क्या है, टेबल को मल्टीपल पॉइंट्स में रखा जा रहा है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक। इसके बाद आता है आपका रिसेक्शन मेथड। रिसेक्शन मेथड में क्या है, रिसेक्शन मेथड में क्या है, it's a method in which location of the plane table is unknown and is determined by sighting it known points और प्लॉटेड पॉइंट्स। तो यहाँ रिसेक्शन मेथड में क्या है, जो हमारा सर्वे हो रहा है वहां पे हम टेबल को अननोन पॉइंट में रख रहे हैं और हम किसी नोन पॉइंट, जैसे हमें पता है कि कोई ये एक पोल है, इस पोल का लोकेशन ये है, तो हम उस पॉइंट के रिस्पेक्ट में चीज़ों को देख रहे हैं। तो इसके दो मेथड होते हैं रिसेक्शन के, एक थ्री पॉइंट प्रॉब्लम, एक टू पॉइंट प्रॉब्लम। थ्री पॉइंट में कुछ और मेथड है जैसे ट्रेसिंग, लेमैन, एनालिटिकल और ग्राफिकल। तो ये नाम आप याद रख सकते हो कि रिसेक्शन में थ्री पॉइंट प्रॉब्लम ये, ये नाम है। ठीक, मैं समझ सकता हूँ हिंदी वाले बच्चों के लिए, लेकिन कंटेंट जल्दी हिंदी में नहीं मिलता है, इसलिए हिंदी में कंटेंट अवेलेबल नहीं होता है। ठीक है, इसके बाद आता है which of the following is relative measure of dispersion. अभी मैंने हाल ही में क्लास में पढ़ा और मैंने बोला ये क्वेश्चन आता है डायरेक्ट, जब हम स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स पढ़ रहे थे तो हमने डिस्पर्शन पढ़ा था। ठीक है, डिस्पर्शन में दो पढ़े थे, एक एब्सोल्यूट और एक रिलेटिव। ठीक, यहाँ पे वही पूछा है, निम्न में से कौन सा प्रकीर्ण एक सापेक्ष माप है, मतलब रिलेटिव पूछा है, एब्सोल्यूट नहीं। तो रिलेटिव में हमने क्या पढ़, एब्सोल्यूट में क्या क्या पढ़ा था, एब्सोल्यूट में हमने रेंज पढ़ा था सबसे पहले। ठीक है, रेंज के बाद हमने क्या पढ़ा, हमने मीन डेविएशन पढ़ा है। ठीक, हमने वेरिएंस को पढ़ा है, हमने स्टैंडर्ड डेविएशन को पढ़ा है, क्वार्टाइल डेविएशन को पढ़ा है। ठीक, तो हमने ये पांच चीजें हमने क्या पढ़ा है, हमने ये एब्सोल्यूट डिस्पर्शन में पढ़ा है। ठीक, एब्सोल्यूट डिस्पर्शन में हमने ये पांच चीजें पढ़ी हैं, लेकिन यहाँ क्वेश्चन रिलेटिव से आया है, तो रिलेटिव में रेंज होगा नहीं, क्वार्टाइल होगा नहीं, स्टैंडर्ड होगा नहीं, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस जो है, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, विचरण गुणांक जो है वो क्या हो जाएगा, रिलेटिव मेजर हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये क्लास में बताया गया है। ठीक, ये आप देख सकते हो। मेजर ऑफ डिस्पर्शन में एब्सोल्यूट में क्या क्या है, रेंज है, वेरिएंस है, स्टैंडर्ड डेविएशन है, मीन डेविएशन है, क्वार्टाइल डेविएशन है। जबकि रिलेटिव क्या होते हैं, coefficient of range, coefficient of variance, coefficient of mean deviation और कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन। ठीक, ये आपको क्लास में बताया है। सभी लोग आंसर करें। आ, मुझे ये नहीं समझ में आता है कि GEOGRAPHY की क्लास चल रही है तो संस्कृत के लोग क्यों जुड़े हैं, संस्कृत के बारे में क्यों पूछ रहे हैं। ठीक है, और ये सारी चीज़ें, इससे कोई फ़ायदा नहीं, आप अपना टाइम वेस्ट करोगे, मेरा तो कुछ नहीं जाएगा। ठीक है, आप टाइम मत वेस्ट करो अपना, ये कहने का मतलब है मेरा। ठीक है, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which one of the following is more useful and effective for a quick visualization of a limited amount of information. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, निम्न में से सीमित मात्रा में उपलब्ध जानकारी की बेहतर और प्रभावी तीक्ष्ण दृश्यता के लिए कौन सी विधि अधिक उपयुक्त है। बहुत सिंपल है, हमने ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन वगैरह पढ़ा है।
ये वहाँ से क्वेश्चन आया, उसमें पढ़ाया तो मैंने ऐसा कुछ खास नहीं है, लाइन ग्राफ, बार ग्राफ, ये सारी चीज़ें हैं क्योंकि वो खास नहीं है। क्वेश्चन बहुत सिंपल आया। अगर हमें कोई अपने डेटा को विजुलाइज बहुत ही सिंपल से वे में दिखाना है, ईजिली वे में, तो क्या है, लिखने से बेटर है आप उसको ग्राफिकल वे में शो कर दो, मतलब आलेखी प्रदर्शन, प्रदर्शन जो है वो सबसे ईजी और अच्छा मेथड है, ठीक। तो यहाँ पे आंसर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the equation y I is equals to B naught plus B one X one plus E one, इसमें बी वन बी नॉट क्या स्टैंड करता है? देखो मैंने आपको क्लास में बताया है, रिग्रेशन पढ़ा है, कोरिलेशन रिग्रेशन, तो रिग्रेशन में दो चीजें पढ़ाई हैं, हिंदी में भी सेम इक्वेशन है, ठीक है। तो उसमें क्या है, आपको दो बताया, इसका इस सब इसका आंसर चाहिए मुझे, ठीक है। इसमें बी नॉट क्या दर्शाता है, ये क्या चीज है, ठीक। सबसे आंचल, चैतल, आंचल, आकांक्षा, ठीक है, सभी लोग सबसे आंसर चाहिए, सुयश सबसे सबसे आंसर चाहिए इसका, चंदन, ठीक। इसमें बी नॉट क्या दर्शाता है, ओके, यहाँ पे तो ये हमने पढ़ रखा है, ये पढ़ा है क्या हमने रिग्रेशन में, तो हमने लीनियर रिग्रेशन पढ़ा और मल्टीपल मल्टीपल रिग्रेशन। ये लीनियर रिग्रेशन की इक्वेशन है, ये कुछ नहीं, इसने बहुत ही स्टाइलिश वे में लिखा है, अदरवाइज ये कुछ नहीं है। ये क्या है, y is equals to M X plus C, ठीक, ये सिंपल सी इक्वेशन है, उसी को इसने इतना स्टाइलिश फॉर्म में लिखा है। इसमें जो बी नॉट है यानी कि जो सी है वो क्या है, वो ये पूछना चाह रहा है, ठीक, और कुछ नहीं है। तो जो सी है या बी नॉट जो है इस इक्वेशन में वो क्या है, वो इंटरसेप्ट है, ठीक। अब इंटरसेप्ट क्या होता है ये भी जानेंगे। तो y अक्ष पर रेखा का कटाव बिंदु जो है वो बी नॉट होता है, या वो इस इक्वेशन को दूसरे फॉर्म में लिख सकता है, ऐसे भी लिख के दे सकता है, तो आपको पता होना चाहिए। हम इक्वेशंस पे जाएंगे और समझेंगे, ये यहाँ पे आप देख सकते हो। तो ये लीनियर रिग्रेशन की इक्वेशन है। लीनियर रिग्रेशन है मतलब कि आपका जब हम दो वेरिएबल के बीच में रिग्रेशन देखते हैं, मतलब वेरिएबल एक्स और वाई, ठीक। इसमें जो y होता है वो होता है क्या, वो डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। मतलब कि मान लो दो है, मतलब दो वेरिएबल मान लेते हैं, एक आवर्स और रिजल्ट, ठीक, मतलब कि आपने कितने घंटे दिए और कैसा रिजल्ट आया। तो रिजल्ट क्या है, वो डिपेंडेंट है। किस पे डिपेंडेंट है, कि आपने कितनी मेहनत की, आपकी मेहनत पे डिपेंडेंट है। तो डिपेंडेंट वेरिएबल क्या है आपका y, यानी कि y जो होता है वो डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। x, y axis पे हम क्या रखते हैं, डिपेंडेंट वेरिएबल को। ये एक एग्जाम्पल है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो y में हम क्या रखते हैं, डिपेंडेंट वेरिएबल को रखते हैं। तो y हो गया डिपेंडेंट वेरिएबल। यहाँ पे x क्या है, जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल। जैसे यहाँ पे हम कह रहे हैं घंटे, कितने घंटे आपने पढ़े, तो x जो है वो आपका डिपेंडेंट वेरिएबल हो गया। अब बचता है C नॉट और C1। C नॉट क्या होता है, इंटरसेप्ट। इंटरसेप्ट का मतलब होता है कि जब x जीरो होगा तो y की कितनी वैल्यू है। C का मतलब ये है कि जब x जीरो है तो y उस टाइम पे क्या है।
ठीक, मतलब कि आपके मार्क्स जीरो आ रहे हैं तो आप कितने घंटे दे रहे हो, ठीक, इसका मतलब ये है, ठीक है। तो ये आपका सी नॉट मतलब इंटरसेप्ट की y, जब x जीरो होगा तो y की कितनी वैल्यू होगी उस पे, ये यहाँ पे दिया गया है। When x is equals to zero तो y is equals to चार सौ है जैसे इसमें, ठीक है, ये चीज है। तो ये हो गया सी नॉट आपका इंटरसेप्ट, और सी वन क्या होता है, स्लोप ऑफ लाइन, मतलब ये जो ट्रेंड है, ये स्लोप जो है ये क्या होता है, ये आपका यहाँ पे सी वन है इस इक्वेशन के मुताबिक। और ई जो है वो एरर टर्म है, मतलब कुछ एरर होगा, गलती होगी, उसको लेकर है, ठीक, ये आपको यहाँ पे समझना है। तो ये इक्वेशन है, और इसी तरीके से हम देखेंगे तो हमारा ये मल्टीपल रिग्रेशन है, तो ये भी सेम चीजें हैं, इसमें भी y डिपेंडेंट है। अब इसमें x1, x2, x3, तो मल्टीपल मल्टीपल इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। जैसे कि मैं आपको कहूँ कि मार्क्स कितने आ रहे हैं, ठीक है, और क्या आपका सिलेक्शन कितना हो रहा है, मल्टीपल चीजें, ठीक है, तो वो मल्टीपल वेरिएबल है। तो x1, x2 ये सब इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हैं बहुत सारे। इसमें भी सी नॉट जो है वो क्या है, वो इंटरसेप्ट है, और c1, c2, c3, c4 ये स्लोप है। हर एक वेरिएबल का अलग अलग ट्रेंड लाइन स्लोप जो है, और ई एरर टर्म है इसमें भी। तो ये अलग अलग तरीके से लिखी जा सकती है सेम इक्वेशन, तो ये आपको याद रखना है। टेक्निक सेंसिंग मेरे स्किप हो गए, कहीं अवेलेबल ही नहीं, कैसे करूं मैं, प्लीज बता दीजिए। बेटर होगा कि पहले जो पढ़ाया जा रहा है वो करो। Horizon is visible in which one of the following aerial photograph. अभी हाल ही में पढ़ा हमने, निम्न में से किस वायु चित्रों में क्षैतिज दृश्यमान होता है। हमने तीन तरीके की एरियल फोटोग्राफ पढ़ी, अगर आपको याद हो। तीन तरीके की एरियल फोटोग्राफ क्या पढ़ी हमने, ठीक, आपको यहाँ पे नाम बताना है। एक ये है, ठीक, एक ये है आपकी, और आपका एक ये है, ठीक, सॉरी, तो एक आपकी ये है, आपको यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे अगर आपको याद हो, हमने तीन तरीके की पढ़ी। एक वर्टिकल फोटोग्राफ होती है, सॉरी, एक आपका क्या होता है लो ऑब्लिक होता है, और एक हाई ऑब्लिक होता है। तो जो हाई ऑब्लिक इमेज होती है उसमें हॉरिजन बनता है। हॉरिजन क्या होता है, क्षितिज होता है, जहां पे आपको ये आइडेंटिफाई कर पाना मुश्किल होता है कि लैंड सरफेस कौन सा है और एटमॉस्फेयर कौन सा है, जहां पे जमीन और आसमान मिलते हुए दिखे फोटो में। तो ये आपका ये क्या है आपका, ये हाई ऑब्लिक इमेजेस में देखने को मिलता है, मतलब कि जो आपकी उच्च तिर्यक होती हैं वहां पे आपको हॉरिजन बनता हुआ देखने को मिलता है। अगर आपको याद होगा तो अभी याद यहाँ पे देख सकते हो, रिवाइज कर सकते हो। तो क्या है आपका टाइप्स ऑफ एरियल फोटोग्राफ में हमने पढ़ा। वर्टिकल फोटोग्राफ क्या होती हैं, जिनका आपका कैमरल एक्सिस और आपका जो वर्टिकल एक्सिस होता है वो बिल्कुल सेम हो, मतलब 90 डिग्री बिल्कुल एग्जैक्ट फिट बैठे, तो ये आपका कैम, अ, वर्ट, वो वर्टिकल फोटोग्राफ होता है। लो ऑब्लिक क्या है, जब आपके कैमरल एक्सिस और वर्टिकल एक्सिस के बीच में लगभग तीस, 15 से 30 डिग्री का डेविएशन हो, ये इंटेंशनली होता है, ये गलती नहीं है, ये हमारी ज़रूरत के हिसाब से हम ये डेविएशन कर रहे हैं, तो वो लो ऑब्लिक फोटोग्राफ होता है। और हाई ऑब्लिक क्या होता है, जब ये, अ, डेविएशन 60 डिग्री के आसपास हो तो ये हाई ऑब्लिक बनता है। और हाई ऑब्लिक में ये देख पा रहे हो ये हॉरिजिन है, ठीक, ये हॉरिजिन बन रहा है। जैसे इस इमेज पे देखोगे तो ये क्या है, ये हॉरिजिन है, ये हाई ऑब्लिक है, इसमें क्या है ये वाला पोर्शन और ये यहाँ पे मिलता हुआ दिख रहा है, ठीक, ये हाई ऑब्लिक फोटो है, ठीक है। तो ये यहाँ से आपसे पूछा गया, ये आपको पढ़ाया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, व्हाट डज एनडीवीआई मीन। तो ये आपको क्लास में नहीं बताया तो मुझे नहीं लगता था इतना सब आए, इतना सब आता है। तो एनडीवीआई क्या होता है, देखो अलग-अलग इंडेक्सेस होते हैं, अगर आपने किया है तो, तो ईजी है समझना, नहीं किया है तो रट लो, ठीक, अभी के लिए यही कहूंगा। तो आपका क्या है, एनडीवीआई क्या होता है, आपके अलग-अलग इंडेक्स होते हैं। तो हम रिमोट सेंसिंग में जो हमें डेटा मिलता है उसमें अलग-अलग बैंड होते हैं, जैसे red band, green band, blue band, near infrared, near infrared, panchromatic, aerosol, clouds, बहुत सारे बैंड होते हैं, डिपेंड करता है डेटा क्या है। उसके हेल्प से हम इंडेक्स कैलकुलेट करते हैं कि हमारा वेजिटेशन कैसा है, ये सब देखने के लिए। तो एनडीवीआई जो होता है ये क्या है, इसका फुल फॉर्म है नॉर्मलाइज्ड डिफरेंस वेजिटेशन इंडेक्स, उसको हम क्या बोलते हैं, अ, एनडीवीआई, मतलब जो आपका है, अ, प्रशमनीकृत अंतर, अ, वनस्पति सूचकांक। तो ये इसका फुल फॉर्म है, ठीक। इसमें आपको एज इट इज याद करना है। थोड़ा सा आगे एक स्टेप बढ़ूंगा और इसमें चीजें बताऊंगा। तो ये तीन, तीन मेन इंडेक्स होते हैं। एक एनडीवीआई जो क्वेश्चन में पूछा गया, normalise difference vegetation index. BI होता है ये बिल्टअप इंडेक्स होता है, और डब्ल्यूआई होता है ये वाटर इंडेक्स होता है। एनडीवीआई निकालने का क्या है यहाँ पे, तो दो बैंड यूज होती हैं, ठीक है। ये आपको नियर इंफ्रारेड और रेड बैंड को आप माइनस करो और नियर इंफ्रारेड और रेड बैंड को प्लस करो, तो ये फॉर्मूला है एनडीवीआई को कैलकुलेट करने के लिए। एनडीवीआई बिल्टअप इंडेक्स को कैलकुलेट के लिए short wave infrared minus near infrared, short wave infrared plus near infrared, ये, और डब्ल्यू आई के लिए आपको ये फॉर्मूला दिया है। तो आप, मैं ये कहूंगा आप इसको एज इट इज रट लो, ठीक है, समझ में आया है बहुत अच्छा है, अदरवाइज ये सारी चीजें प्रैक्टिकल करके या जब लोगों को पता होता है पूरा थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट तभी पता चलेगा।
इसके साथ और भी तीन फुल फॉर्म है जो आपको याद रखने हैं रिमोट सेंसिंग से। जनरली जो सबसे कॉमनली यूज होता है डेम, जिसका फुल फॉर्म है digital elevation model, DSM digital surface model और डीटीएम डिजिटल टेरेन मॉडल। ठीक, ये आपको ध्यान रखना है। डीएम क्या होता है, डेम एक आता है, आपको मैंने मैप में शो नहीं किया मतलब क्लास के दौरान। डेम एक डेटा है जिससे आप अर्थ सरफेस कैसा है, कहाँ पे एलिवेटेड है, कहाँ पे कोस्टल रीजन है, क्या एलिवेशन है, वो सब हम निकालते हैं। तो अर्थ सरफेस जो बेयर अर्थ सरफेस है, मतलब बिल्डिंग्स को इंक्लूड नहीं कर रहा है, जो बेयर अर्थ सरफेस है उसके एलिवेशन को हम देखते हैं, जो सिर्फ नेचुरल है वो हम देखते हैं। जबकि डिजिटल सरफेस मॉडल में नेचुरल के साथ साथ जो आर्टिफिशियल फीचर है जैसे बिल्डिंग्स है उनकी हाइट भी शो होगी। और डीटीएम जो है वो उसमें आपको क्या रहता है, डेम रहता है मतलब नेचुरल, और प्लस जो आपका डीएसएम है वो वेक्टर फीचर में होता है, शेप फाइल होती है। तो ये तीन फुल फॉर्म आपको याद रखने हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, आ, <clears throat> हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको असर्शन और रीजन है। Geography is regarded as a science of synthesis. जो GEOGRAPHY है इट, उसको हम साइंस ऑफ सिंथेसिस कहते हैं। ठीक है, पहला स्टेटमेंट। और फिर कह रहा है geography has its own area of study which may appear to be in the nature of an encroachment upon other discipline. ठीक है, इसको हिंदी में देखेंगे और समझेंगे क्या कहना चाह रहा है। तो भूगोल को एक संश्लेष संश्लेष संश्लेषणात्मक विज्ञान माना जाता है, तो ये बिल्कुल सही है। GEOGRAPHY ऑफ साइंस एनसीईआरटी अगर आपने पढ़ी होगी वहां पे ये लिखा है, सिंपल सा पहली पहले ही चैप्टर में दिया है किसी इलेवेंथ या ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट आपका सही है। दूसरा क्या कह रहा है, भूगोल का अपना अध्ययन क्षेत्र है जो अन्य विषयों में अतिक्रमण की प्रवृत्ति के रूप में प्रकट हो सकता है, तो ये ऐसा नहीं है। आपका जो कथन ए है वो सही है, लेकिन आर सही नहीं है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, conical projection is suitable for showing trans Siberian railway line. ये भी आपको पढ़ाया गया है, एनसीईआरटी से आया हुआ क्वेश्चन है कि जो कॉनिकल प्रोजेक्शन होता है वो ट्रांस साइबेरियन लाइन को शो करने के लिए एक अच्छा है। ट्रांस साइबेरियन सबको पता है कहाँ से, मॉस्को से आपका when Vladivostok तक, ठीक है, मॉस्को से लेके व्लादिवोस्टॉक तक आपको जो देखने को मिलता है पूरे रशिया में पास होती है, तो ट्रांस साइबेरियन रेलवे लाइन है, तो उसको हम कॉनिकल प्रोजेक्शन से अच्छे से दिखा सकते हैं। ठीक है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। क्यों, क्यों रीजन क्या कह रहा है, the scale is true along the standard parallel, क्योंकि स्टैंडर्ड पैरेलल के अलोंग स्केल बिल्कुल सही होती है। तो दोनों ही रीजन और असर्शन सही है और उसका सही एक्सप्लेनेशन है। अब इसको हम समझेंगे क्या दिया है, अगर आपको याद आएगा तो देख सकते। ओ, हिंदी में नहीं पढ़ा इसमें मैंने, ओके।
यहाँ पे देख सकते हो conical projection with one standard parallel. तो conical projection with one standard parallel में अगर हम देख रहे हैं तो इस पे क्या है, आपकी क्या प्रॉपर्टीज हैं, ये सारी चीजें दी गई हैं, ठीक। इसको मैं अभी रीड नहीं करूंगा, डायरेक्ट मुद्दे पे आएंगे और समझेंगे। यूजेस में आप जाओ तो यहाँ पे क्या लिखा है, this projection is suitable for showing the Canadian Pacific railway, Trans Siberian railway और ये सारी चीज़ों को। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक स्टैंडर्ड पैरेलल के अलोंग ही आपका रेलवे नेटवर्क आ जाएगा, तो डिस्टॉर्शन बहुत ही कम होगा। तो ये आपका एक अच्छा ऑप्शन है कॉनिकल प्रोजेक्शन को यूज करने का, ये वहां पे दिया है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, holding a GPS receiver close to the body can cause signal interference. जो जीपीएस होता है, एक मोबाइल जितने इंस्ट्रूमेंट आते हैं, कुछ अलग भी आते हैं, बड़े भी होते हैं थोड़े से, तो जीपीएस इंस्ट्रूमेंट को कह रहा है कि क्या है, receiver close to the body can cause signal interference. अगर आप किस जीपीएस पॉइंट लोकेट कर रहे हो और अगर आप बॉडी के बहुत पास रखोगे जीपीएस को तो वो सिग्नल रिसीव नहीं कर पाएगा, ठीक है। क्यों? रीजन क्या कह रहा है, the human body can cause signal interference. क्यों? क्योंकि ह्यूमन बॉडी जो है वो सिग्नल इंटरफेरेंस कॉज कर सकती है। तो यहाँ पे यही लिखा है, जीपीएस यंत्र को शरीर के समीप रखने से सिग्नल बाधित हो सकते हैं, बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि मानव शरीर सिग्नल को बाधित कर सकता है, तो ये भी सही है। तो यहाँ पे ये दोनों ही कथन सही है और उसकी सही व्याख्या कर रहा है, ठीक। ये आपको यहाँ से जानना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, पैराडाइम, ठीक है। Arrange the characteristic of different phases of paradigm suggested by Kuhn on time scale. तो हमने पढ़ा है कुहेन का पैराडाइम शिफ्ट वगैरह, तो उन्होंने कुछ स्टेप्स बताए किस तरीके से पैराडाइम क्या होता है कि कौन सा कॉन्सेप्ट किस समय पे रहा है, जैसे क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन एक टाइम चला, एक में बिहेवियरलिज्म, ह्यूमनिज्म, तो ये सब पैराडाइम है और जब ये चेंज होते हैं that is called paradigm shift, जो बहुत ही लेमैन की लैंग्वेज में ये बोल सकते हैं। तो इन्होंने कुछ सजेस्ट किया है, यहाँ पे इनको आपको अरेंज करना है, ठीक। हिंदी में भी देख सकते हैं क्वेश्चन को, क्या कह रहा है, कुहन द्वारा सुझाई गई प्रतिमान की विभिन्न अवस्थाओं के लक्षणों को समय मापने के अनुसार व्यवस्थित कीजिए, ठीक है। तो यह आपको बताया। सबसे पहले कह रहा है विशिष्ट वैज्ञानिकों के इर्द गिर्द विकसित होने वाली विभिन्न विशेष विचारधाराओं के मध्य टकराव। तो सबसे पहले जो अलग अलग विचारधाराएं होती हैं वो उत्पन्न होती है और उनके बीच में टकराव होता है, ठीक, पहला कथन। दूसरा कह रहा है विवादित विचारधाराओं में से एक का अन्य विचारधाराओं पर अधि आधिपत्य स्थापित करना, मतलब कि टकराव के बाद क्या है, कोई एक ही कॉन्सेप्ट जीतेगा और वो डोमिनेट कर जाएगा, ठीक। दूसरी चीज फिर कह रहा है एक प्रबल विचारधारा जो प्रायः अल्प समयावधि समयावधि में आ, विकसित हुई है द्वारा अन्य विचारधाराओं को विस्थापित करना, मतलब कि जो डोमिनेट कर गई वो धीरे धीरे बाकी सबको हटा देगी उस टाइम पीरियड से, ठीक। और फिर शोध में जड़ता हुआ अव, अव्यवस्था और विक्षोभ पैदा करती है और फिर धीरे धीरे क्या है वो दूसरे पैराडाइम की तरफ या एक वो कह लो मोनोटोनस कंडीशन हो जाती है, फिर नए पैराडाइम की तरफ लोग बढ़ते हैं। तो ये बिल्कुल अरेंजमेंट सही दिया गया है, ए बी सी डी कहीं दिया है, हाँ ये थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक, ये आप यहाँ से देख सकते हो।
ठीक, ये यहाँ पे दिया है। तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले कंफ्लिक्ट होगा मल्टीपल स्कूल्स पे। कंफ्लिक्टिंग के बाद एक जो स्कूल है वो डोमिनेट करना चालू करेगा, फिर डोमिनेट जो कर चुका है वो क्या है, बाकी सबको हटा देगा और फिर स्टेगनेशन आ जाएगा, मतलब स्थिरता आ जाएगी, जिसके कारण दूसरी पैराडाइम की तरफ लोग बढ़ेंगे। ठीक, ये यहाँ पे दिया गया है। कोहेन पैराडाइम में हम यहाँ पे देखते हैं और कोहेन पैराडाइम में ये सारी चीज़ें दी गई हैं, आप इधर देख सकते हो, पढ़ सकते हो जो आपको बताया गया है। ये आप यहाँ पे देख सकते हो जो शिफ्ट है। सबसे पहले कंफ्लिक्ट होगा अलग-अलग स्कूल्स में, कंफ्लिक्ट के बाद क्या होगा, आपका एक स्कूल जो है वो डोमिनेट कर जाएगा और उसके बाद जो डोमिनेटिंग स्कूल है, ठीक है, जो डोमिनेटिंग स्कूल है वो बाकी सबको क्या कर देगा, वो बाकी सबको रिप्लेस कर देगा और फिर आपका क्या है, स्टैग्नेंट कंडीशन आ जाएगी। तो ये यहाँ पे सीक्वेंस दिया गया है। ठीक, सेम चीज यहाँ पे दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, read the following shades in correct order as per choropleth map. तो हमने कोरोप्लेथ मैप पढ़ा है, यहाँ पे थोड़ा सा एक अच्छा और एक डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, कोरोप्लेथ मैप क्या है, वर्ण मातृ विधि के अनुसार निम्न छायाओं को उपयुक्त क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो कोरोप्लेथ मैप में क्या हम जनरली शो करते हैं, डेंसिटी वगैरह को। ठीक है, तो उसके लिए हम शेड्स का यूज करते हैं, डार्क टू लाइट, जैसे कि बहुत हाई डेंसिटी है तो हम डार्क शेड ले लेंगे। ठीक, वेरी लो डेंसिटी है तो हम बिल्कुल लाइट शेड लेंगे एक पर्टिकुलर कलर का। ठीक है, लेकिन यहाँ पे शेड नहीं दे सकता, ब्लैक एंड व्हाइट पेपर है, तो इसने यहाँ पे सिंबल्स दे दिए। तो सबसे जो लाइट सिंबल है वो क्या है आपका, यहाँ पे देखोगे तो सबसे ज्यादा आप क्या, ये सबसे डार्क कौन सा सिंबल हो सकता है, डी। ठीक, जैसे यहाँ पे लिखा है करेक्ट ऑर्डर में, तो darkest shades in the correct order, तो डी जो है वो लास्ट में आप कहाँ पे देख पा रहे हो, दो ऑप्शन में आप डी को देख पा रहे हो। ठीक, ये डी से थोड़ा और लाइट पे जाओगे तो सी है, तो डी के बाद सी है और उसके बाद फिर आपका ए और फिर बी। ठीक है, ये यहाँ पे दिया है। ठीक है, तो ये आपका सबसे लो शेड ये होगा, उसके बाद ये और फिर उसके बाद ये, फिर उसके बाद ये। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ये ऑप्शन हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा टिप, टिपिकल नहीं, डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है। ठीक, ये कोरोप्लेथ मैप है, आपने पढ़ रखा है, जहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्रीज में हम डेंसिटीज को शो करते हैं। तो जैसे यहाँ पे कलर्स यूज किया तो इसने सबसे लो डेंसिटी के लिए सबसे लाइट शेड लिया और सबसे हाई डेंसिटी के लिए सबसे डार्क शेड लिया गया है। ठीक है, तो ये आपको यहाँ पे बता रहा है। ठीक, वर्ण मातृ मानचित्र वही दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the hair line of the alidade and the ranging rod fixed at the other end of the base line on the ground should be in the same line when seen through the eye vane. मतलब कि अगर आपको याद हो तो मैंने एलिडेड का यूज बताया है और वहां पे मैंने बताया है क्या लिखा है, जब नयन फलक से देखा जाए तब एलिडेड की केश रेखा तथा आधार रेखा के दूसरे छोर पर जमीन में स्थापित सर्वेक्षण दंड एक ही रेखा में होना चाहिए। तो बिल्कुल सही है, एलिडेड आपको याद होगा प्लेन टेबल में बताया गया था कि एक सिंपल सा इंस्ट्रूमेंट है जिसमें एक साइड हॉर्स हेयर लगा हुआ है, बिल्कुल एक पतला सा हेयर है, और दूसरी साइड आई वेन है, और आप कहीं बाहर दूर लगा रहे हो रॉड, तो आपको उसको इस वे में अलाइन करना है कि रॉड, हॉर्स हेयर और आपकी आंख बिल्कुल इंटरसेक्ट करे। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है जो यहाँ पे कह रहा है। ठीक, नेक्स्ट क्या कह रहा है नेक्स्ट लाइन में, ठीक, नेक्स्ट क्या है, the table is set to be lying in azimuth when a line showing the magnetic north is drawn with the help of trough compass placed on the placed on an oriented table. मतलब कि जो आपका टेबल है उसको तब हम मानेंगे कि वो बिल्कुल सेट हो, हो चुकी है जब आपका कंपास से हम रख के चेक करेंगे। ठीक है, तो ये भी आपका स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। ठीक है, जो आपको यहाँ पे दे, देखना है। ठीक, ये आप यहाँ पे एलिडेट देख सकते हो, अगर आपको याद हो तो एलिडेट क्या है, लाइन ऑफ साइट को स्टैब्लिश करने के लिए यूज होता है। ये आप देख सकते हो, ये आपका ऑब्जेक्ट वेन है, मतलब यहाँ पे कहीं पे आपका रॉड आपने फिक्स कर दिया है, ये आपका साइट वेन है, यहाँ पे हॉर्स हेयर लगा हुआ है। ठीक है, पतला से एक धागा लगा है, आप यहाँ से देखोगे और ये क्या है, यहाँ पे आपको ये तीनों चीजों को एक लाइन में मैच कराना है। ठीक, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आया है, अगर आपको ध्यान हो, ये हमने क्वेश्चन पढ़ा है किस पे, आ, हाँ स्टैटिस्टिकल टेक्निक में दो स्टेटमेंट दिए हैं आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर। अगर आपको याद हो, इंपीरिकल रूल याद हो, तो वहां से ये क्वेश्चन आया। क्या कह रहा है, 95.45% of the occurrence will lie in this standard deviation. मतलब ये क्वेश्चन ये है, ठीक, अगर आपको याद ना हो, ठीक है। ये सबसे पहले क्या आपको यहाँ पे बताया गया है, ठीक, ये आपका क्या है, ये 68% है। ठीक है, ये आपका क्या है, 68%। ठीक, उसके बाद ये वाला जो शेड है आपका, ये क्या है, ये आपका 95, ठीक, और ये जो है ये आपका क्या है, 99। अगर आपको याद हो तो ये क्या है, सॉरी ये माइनस है, ठीक है, minus one standard, plus one standard, plus two standard, plus three standard, और ये minus two standard, minus three standard. ठीक, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, अभी आएगा फिगर, ध्यान सिंपल सा समझने के लिए बस बताया है। तो जो आपका 95% वाला है वो किस पे बैठता है, वो टू स्टैंडर्ड पे बैठता है, ना कि थ्री स्टैंडर्ड पे। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। जबकि 68% वाला जो है वो आपका फर्स्ट स्टैंडर्ड पे ही बैठता है, ये मीन से वन स्टैंडर्ड तक जाता है। तो ये भी आपका आंसर, ये स्टेटमेंट सही है। ठीक, तो आपका पहला स्टेटमेंट सही है, बट सॉरी दूसरा स्टेटमेंट सही है, कौन सा सही है जी, uh, हाँ दूसरा स्टेटमेंट सही है, पहला गलत है। ठीक, तो स्टेट फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। इसको हम समझेंगे।
ठीक, आ, ये यहाँ पे देख सकते हो, ये आपको याद होगा। तो ये 68% है विद वन स्टैंडर्ड मीन, तो ये स्टैंड मीन है और ये आपका वन स्टैंडर्ड वन स्टैंडर्ड, ठीक है, ये आपका क्या है टू स्टैंडर्ड थ्री स्टैंडर्ड। तो आपका 68% आता है वन स्टैंडर्ड में, 95 आता है टू स्टैंडर्ड में और 99 आता है आपका थ्री स्टैंडर्ड में। तो यहाँ पे वही लिखा है 68, 95, 99, ये चीज़ है जो आपको पूछी गई है। ठीक, यहाँ पे भी देख सकते हो इसमें तो 68.27, 95.45 और 99.73। तो ये आपका क्या है, ये जो है ये आपका वन स्टैंडर्ड पे है, फिर ये टू स्टैंडर्ड पे और ये थ्री स्टैंडर्ड पे है। ये आपको यहाँ पे दिया गया है, ये क्लास में बताया गया है आपको, ये भी सेम दिया इंपेरिकल रूल। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the intersection of lines from opposite fiducial mark on an aerial photo locate the conjugate principal point. तो ये आपको नहीं पढ़ाया गया है, एरियल फोटोग्रामेट्री का पार्ट है ये, फोटोग्रामेट्री का। तो फिड्यूशियल पॉइंट्स क्या होते हैं, uh, जो कैमरे सेट होते हैं ना, तो उनके चारों उस पर क्या लगे होते हैं, चार पॉइंट बने होते हैं, वही पॉइंट इमेज में भी आते हैं, जो आपकी फोटो क्लिक होती है उसमें भी चार पॉइंट बनते हैं, उनको हम बोलते हैं क्या, उनको हम बोलते हैं आपके फिड्यूशियल मार्क। ठीक, और उन लाइन को डायगोनल जो आपकी लाइन को इंटरसेक्ट करोगे वो आपके क्या कहलाते हैं, वो आपके फिड्यूशियल पॉइंट कहलाते हैं। तो अभी आपको पता चलेगा। तो ये आपका स्टेटमेंट सही है। ठीक, जो इंटरसेक्शन लाइन है अपोजिट फिड्यूशियल मार्क का, वो एरियल फोटो लोकेट करता है और कंजुगेट प्रिंसिपल लाइंस को दिखाता है। ठीक, आपका पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा कह रहा है the actual line of flight can be determined by laying out the photographs and drawing a line through the principal point and conjugate. तो ये आपका फ्लाइट लाइन ऑफ फ्लाइट को हम इस तरीके से नहीं बना सकते हैं। ठीक, ये ये सारे क्वेश्चंस को जब आप बहुत ध्यान से चीज़ों को पढ़ोगे तभी ऐसे कुछ क्वेश्चंस कर पाओगे। ठीक, ये अब यहाँ पे थोड़ी थोड़ी चीज़ों को देखेंगे, बहुत टाइम नहीं है, तो हम आ, क्लास जिन्होंने आ, मतलब जो अपने क्लास वाले बच्चे हैं वो भी ध्यान से सुनेंगे, ये सारी चीज़ें नहीं बताई गई हैं। ठीक, यहाँ पे स्टीरियो फोटोग्रामेट्री एक पार्ट है। ठीक है, स्टीरियो फोटोग्रामेट्री में दो शब्द आएंगे, स्टीरियो पेयर होता है, एक स्टीरियोस्कोप होता है। स्टीरियो पेयर वो है दो इमेजेस, एक ही जगह की लगभग दो इमेजेस को स्टीरियो पेयर्स कहते हैं। ठीक है, स्टीरियो और स्कोप क्या है, स्टीरियोस्कोप एक डिवाइस है जिसमें हम स्टीरियोस्कोपिक पेयर फोटोज को देखते हैं। ठीक है, ये आपकी फोटो है, यहां से फ्लाइट चल रही है और ये फोटो क्लिक करती चली जा रही है। अगर आपको किसी भी एरिया का थ्री डी इमेज देखना है तो उसके लिए उस एरिया में दो फोटो के बीच में कम से कम 60% की ओवरलैपिंग होनी चाहिए, 60% ओवरलैपिंग। जैसे एक फोटो ये है, ठीक, और दूसरी फोटो दूसरी फोटो ये है। ठीक है, इस एरिया को आपको देखना है तो इस एरिया में 60% ओवरलैपिंग होगी तभी आप देख पाओगे। ठीक है, तो यहाँ पे ये भी क्वेश्चन आता है। ठीक है, so generally the image overlap by approximately 60% along flight line. तो जो ये फ्लाइट लाइन है, इधर फ्लाइट चली जा रही है, इसके अलोंग कम से कम 60% की ओवरलैपिंग होनी चाहिए। जबकि फ्लाइट साइड लैप की अगर बात करें, ये ओवरलैप है। साइड लैप मतलब ये तो साइड, मतलब ये ऐसे है आपका, ठीक है, ये ऐसे आगे चढ़ती जा, फ्लाइट जा रही है और ये ओवरलैपिंग की बात कर रहा है, लेकिन ये फ्लाइट वापस आएगी तो इस यहाँ पे जो ओवरलैपिंग हो रहा है, मतलब एक ये आपका और एक ये, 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 तो ये और ये जो ओवरलैपिंग है ये पोर्शन, ठीक, ये कम से कम आपका 20 टू 30% होना चाहिए, ठीक है। तो साइड लैप जो है वो 20 से 30% और फ्लाइट लाइन ओवरलैप जो है वो आपका 60% होना चाहिए। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना है, ठीक है, ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। इस पे आगे देखेंगे दो स्टीरियोस्कोप होते हैं। ये पॉकेट स्टीरियोस्कोप है, शायद आपने यूज किया होगा, बीएचयू में तो पढ़ाते हैं, शायद यूजी में। तो ये पॉकेट स्टीरियोस्कोप है, बहुत छोटा सा। ये दो इमेजेस बनी है, इनको आपको ऐस, यहाँ पे ऐसे देखना होता है इनसे कि ये दोनों ओवरलैप कर जाए और आपको थ्री डी इमेज दिखे, ठीक है। तो ये पॉकेट स्टीरियोस्कोप है, बहुत छोटा होता है, चश्मे जैसा होता है। और ये मिरर स्टीरियोस्कोप है, ये एक हैवी बड़ा इंस्ट्रूमेंट है, काफी काफी मतलब एक बॉक्स के जितना होता है, ठीक है, एक इतना बॉक्स होगा उसमें ये आता है। तो दो इंस्ट्रूमेंट है जो यूज होते हैं, ठीक। ये दो ये आपके स्टीरियो पेयर हैं, ये फोटोज दिख रही है ना, एरियल फोटोग्राफ। तो stereo pairs of aerial photograph क्या होता है, a pair of successive overlapping photograph. यहाँ पे देख पा रहे हो ये सेम इमेजेस है, सेम रोड जा रही है, सेम चीजें हैं, ये सेम ट्राइंगल यहाँ पे बना है, लेकिन इसके बाद ये वाला पोर्शन इस इमेज में नहीं है, ये ए इमेज और ये बी इमेज। तो बी इमेज में कुछ पोर्शन, ये वाला पोर्शन यहाँ पे नहीं बना है, तो इसमें ये 60% ओवरलैपिंग हो रही है लगभग, ठीक। ये एरिया को, इस एरिया को ही आप सिर्फ थ्री डी इमेजेस में देख पाओगे, और ये जो मार्क बने हैं इनको ही फिड्यूशियल मार्क कहते हैं, ठीक है। ये अभी आपको समझ में आएगा, ठीक। मैं थोड़ा थोड़ा समराइज करने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको कुछ आइडिया लग जाए, ठीक है। I know tough easy नहीं है उतना सारी चीजें बताना, फिर भी फिड्यूशियल मार्क क्या होता है, जैसे ये एक फोटो क्लिक की गई है, ठीक है, ये आपके क्या है, ये फिड्यूशियल मार्क है। ये कैमरे में थे, कैमरे में लेंस फिक्स है, तो वो उस पार्ट में इस तरीके के ब्लैक स्क्वायर या सर्कल बन के आते हैं, ठीक है, जैसे स्क्रू होता है उस तरीके का। तो ये चार फिड्यूशियल मार्क है, ठीक, जनरली चार होते हैं, किसी किसी में छह भी होते हैं। So we may notice that in aerial photograph eight dark marks located at the four corner, चार कॉर्नर में ये एट डार्क मार्क्स हैं और कहीं कहीं पे ये आठ भी होते हैं या चार भी होते हैं, ठीक। तो some metric cameras have only four mark, किसी में आठ, और इन्हीं मार्क्स को हम फिड्यूशियल मार्क कहते हैं। और जब ये फिड्यूशियल मार्क को डायगोनल, जो अपोजिट फिड्यूशियल मार्क है, जैसे यहां से और ये, ये जो अपोजिट फिड्यूशियल मार्क है, इनको मिलाओगे तो आपका क्या बनता है, प्रिंसिपल पॉइंट बनता है। सो प्रिंसिपल पॉइंट क्या है, drawing a line between the opposite fiducial marks. तो ये जो फिड्यूशियल मार्क, डायगोनल जो फिड्यूशियल मार्क है, उनको, उनको जब इंटरसेक्ट करोगे तो वहां पे आपका जो पॉइंट बनेगा that is called principal point, उसको हम प्रिंसिपल पॉइंट कहते हैं।
ठीक, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, in a stereo pair the principal point of a photograph can be found on either photograph which is known as conjugate principal on that photograph. ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हो ये आपका क्या है, ये एक, ये एक आ, इमेज है, फोटोग्राफ है, और ये दूसरा फोटो पेयर है। ठीक है, इसमें क्या है, सेम एरिया है। इन दोनों में क्या आप देख पा रहे हो, इसका ये फिडिश प्रिंसिपल पॉइंट है, इसका ये प्रिंसिपल पॉइंट है। ठीक है, और ये चीज़ है, जब इस पे ओवरलैपिंग देखोगे तो एक कॉमन पॉइंट मिलेगा, उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, आ, आपका कंजुगेट प्रिंसिपल पॉइंट। ठीक है, so in a stereo pair the principal point of a photograph can be found on either photograph. वो एक प्रिंसिपल पॉइंट जो दोनों फोटोग्राफ पे लोकेटेड हो उसको हम कंजुगेट प्रिंसिपल पॉइंट कहते हैं। ठीक है, on each photograph a principal point and conjugate points are connected by a straight line, दोनों को हम स्ट्रेट लाइन से कनेक्ट करते हैं। ठीक, फिर यहाँ पे आप देख सकते हो conjugate principal point, so it's a principal point of aerial photo represented on an adjacent aerial photograph. तो जो दोनों पॉइंट्स uh, दोनों में uh, दोनों पेयर्स में आपको क्या हो पॉइंट हो उसको कहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ये आपका फ्लाइट डायरेक्शन है और ये आपके फ्यूडिशियल मार्क है, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हो, और ये आपका प्रिंसिपल पॉइंट है। ठीक है, ये यहाँ पे बता रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आप जाओगे, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, इस read the given statement about correlation carefully and identify the correct statement. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कोरिलेशन के बारे में आया है, आपको पढ़ाया गया है कोरिलेशन रिग्रेशन। क्या कह रहा है, कोरिलेशन का मतलब क्या है, आप यहाँ पे देखोगे तो आपका क्या है, सह संबंध के संदर्भ में दिए गए कथनों को ध्यान से पढ़े। तो सबसे पहले कह रहा है एक धनात्मक सह संबंध से अभिप्राय दोनों चरों में एक दिशा में परिवर्तन, तो बिल्कुल सही है। अगर पॉजिटिव कोरिलेशन है तो इसका मतलब क्या है कि दोनों में सेम डायरेक्शन से आपका मूवमेंट होगा। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हो, पहला क्या है, जो आपका पॉजिटिव रिलेशन है, इसका मतलब दोनों वेरिएबल एक ही डायरेक्शन में बढ़ेंगे या चेंज होंगे, दोनों एक ही में बढ़ रहे हैं या दोनों एक ही डायरेक्शन में घट रहे हैं, ये सेम डायरेक्शन में मूवमेंट होगा। ठीक, तो पहला स्टेटमेंट आपका सही है, तो आपका ए सही है, तो ये ऑप्शन हटा दो इसमें से, और यहाँ से यह हाँ ये आप यहाँ पे हटा दो। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है if two or more variable are related in a statistical way is sufficient to conclude that a cause and effect relation. तो आपको जैसे ही कॉज एंड इफेक्ट आया तो ये कोरिलेशन से रिलेटेड नहीं है, ये किससे रिलेटेड है, ये रिग्रेशन से रिलेटेड है। ठीक है, ये किससे रिलेटेड है, रिग्रेशन। तो आपका बी स्टेटमेंट जिसमें भी दिया आप उसको हटा दो, तो आपके ये ऑप्शन खत्म। और सी बिल्कुल सही है, और नेगेटिव रिलेशन, नेगेटिव कोरिलेशन क्या होता है, मतलब एक वेरिएबल बढ़ रहा है तो दूसरा घट रहा है, ठीक, वो नेगेटिव होता है, तो अपोजिट डायरेक्शन में चेंजेस होते हैं, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। और लास्ट कह रहा है Pearson product moment method is a use to calculate R, मतलब कोरिलेशन को निकालने के लिए हम पियर्सन मेथड का यूज करते हैं, तो ये भी सही है। तो आपका ऑप्शन ए, सी और डी सही हो जाएगा, ठीक, अगर आपको यहाँ से ध्यान दिया जाए तो आएगा अभी क्वेश्चन। ये देख सकते हो कोरिलेशन, तो दो वेरिएबल्स के बीच में हम कोरिलेशन निकाल रहे हैं। पॉजिटिव क्या होता है, when the value increases together, दोनों में वैल्यूज बढ़ रही हैं। नेगेटिव दोनों में one value decreases as the other increases, मतलब कि अपोजिट डायरेक्शन में चेंजेस हो रहे हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे तो positive when two variable move in the same direction, और ये नेगेटिव है, क्लास में भी मैंने आपको बताया था कि इसको नेगेटिव कर लो। नेगेटिव क्या है, when two variables move in opposite direction, ठीक। बाकी और भी कोरिलेशन है जो आपको बताए गए हैं। <clears throat> ये आप यहाँ पे भी देख सकते हो और यहाँ पे देख सकते हो जो पियर्सन कोरिलेशन है वो आपको, हम पियर्सन मेथड है वो कोरिलेशन को निकालने के लिए यूज होता है। साथ ही स्पेयर्समैन है और स्कैटर डायग्राम भी मेथड्स हैं, ठीक। यहाँ पे भी देख सकते हो, मैंने कहा कॉज एंड इफेक्ट कहीं भी आएगा वो रिग्रेशन को लेकर है, वो कोरिलेशन का नहीं है, तो ये आपको स्टेटमेंट गलत दिया था जो, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, <clears throat> कहाँ जी, हाँ, read the given statement about enlargement and reduction of maps. तो आपको ये पढ़ाया गया है इनलार्जमेंट और रिडक्शन ऑफ मैप। इसमें क्या दिया है, similar square method of a map reduction is a mechanical method. तो जो सिमिलर स्क्वायर मेथड है वो क्या मैकेनिकल मेथड है, मतलब कि uh, ये बार बार चेंज करना पड़ रहा है इसलिए नहीं जा पा रहा हूं मैं हिंदी में, ठीक। मानचित्र लघुकरण की समान वर्ग विधि एक यांत्रिक विधि है, तो ये एक यांत्रिक विधि नहीं है, ठीक। तो ए ऑप्शन जिसमें है वो आपका गलत हो जाएगा, ठीक। ये आपके दो ऑप्शन गलत हो गए, ठीक। अब दूसरा कह रहा है अपेक्षाकृत अपेक्षाकृत छोटे क्षेत्रों के विवर्धन और लघुकरण में समान त्रिभुजों के सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है, मतलब कि आपका, ठीक, क्या कह रहा है, the principle of similar triangle is used in the enlargement and reduction of relatively narrow areas, ठीक है, नैरो एरियाज के रिडक्शन के लिए हम सिमिलर ट्रायंगल मेथड यूज करते हैं, ठीक। नेक्स्ट कह रहा है the principle of similar square is used in the reduction and enlargement of larger area, तो ये भी सही है आपका, ये भी सॉरी ये तो गलत था। The triangular method is very useful in the area uh, to be reduced has large longitudinal and latitudinal extension. B statement और C statement दोनों में दोनों ही कंट्राडिक्टरी हैं एक दूसरे के। एक कह रहा है नैरो एरिया के लिए और एक कह रहा है बड़े एरिया के लिए, तो आपका जो डी ऑप्शन है वो यहाँ पे गलत हो जाएगा और बी और सी जो है वो यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक। ये आपको यहाँ पे ध्यान देना है।
ठीक, ये यहाँ पे आपको देखना है क्या है, एनलार्जमेंट और रिडक्शन में हमने चीज़ें पढ़ी, क्या क्या मेथड है वो हम जानेंगे और यहाँ पे देखेंगे। तो ये आप देख सकते हो ग्राफिकल या फिर ज्योग्राफिकल सॉरी जियोमेट्रिकल मेथड कौन से, चित्रीय अथवा रेखा रेखा गणितीय मेथड में आपका स्क्वायर मेथड आता है और मेथड ऑफ सिमिलर ट्राइंगल, सम सम त्रिभुज विधि और वर्ग विधि आती है। ये आपके क्या है, जियोमेट्रिकल या फिर ग्राफिकल मेथड है, मैकेनिकल नहीं। मैकेनिकल में क्या आता है जिसमें हम कुछ इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहे हैं जैसे पेंटोग्राफ, ईडोग्राफ, प्रोपोर्शनल कंपास या फोटोग्राफिक मेथड, तो ये मैकेनिकल मेथड है, तो इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है। और फिर मेथड ऑफ सिमिलर ट्राइंगल के दो और मेथड है जैसे प्रोपोर्शनल और लेंथ लेंथ ऑफ बेस। ठीक, लास्ट आया था ये क्वेश्चन में भी, पता नहीं क्या कह रहा है आपका। <clears throat> मैच दी फॉलोइंग है आपके, जहां पे आपको क्या है विद्वान दिए गए हैं और कार्य दिए गए हैं, किसने कौन सी बुक लिखी है। तो इसमें भी हम किसके साथ जाएंगे, हम जाएंगे एलिमिनेशन के साथ। तो सबसे सिंपल जाते हैं आर्यभट्ट। तो आर्यभट्ट ने पुस्तक लिखी है कौन सी, आर्य सिद्धांत। तो डी का थर्ड देखिए कहाँ पे दिया गया है, तो डी का थर्ड किसमें है, इस दो ऑप्शंस में नहीं है, ठीक, इनको हटा दो, ये पता चल गया। अभी दूसरा अगर आपको कोई भी पता है, मान लो एल्मेगेस्ट पता है, तो आपको पता है एल्मेगेस्ट किसने लिखी है, तो एल्मेगेस्ट को लिखा है टॉलमी ने, ठीक है, द एल्मेगेस्ट या सिंटेक्सिस। तो टॉलमी का आप देखो कि सी का, ये दो हटा दिया हमने, सी का सेकंड किस में दिया है, तो सी का सेकंड आपका सेकंड ऑप्शन में दिया गया है, ठीक है, ये आप यहाँ पे मार्क कर सकते हो, ठीक। हिपैरक जो हिपोक्रेट्स हैं उस उन्होंने क्या लिखा है, हिपोक्रेट्स में आप जाओगे तो हिपोक्रेट्स ने आपको लिखा है एयर वाटर एंड प्लेसेस, और एरिस्टोटल ने लिखा है आपको पॉलिटिक्स, ठीक। एरिस्टोटल ने मेट्रोलॉजिका भी लिखी है और पॉलिटिक्स भी लिखी है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक, यहाँ पे आप देख सकते हो ये टेबल पढ़ा, ये प्रोवाइड कराया गया है, पहले भी रिवीजन्स में आया है। तो एरिस्टोटल ने मेट्रोलॉजिका लिखी है, वहां पे आपको ये पॉलिटिक्स नहीं था तो आप उसको ऐड कर लो, ठीक है, ये पॉलिटिक्स यहाँ से नया मिला है तो आप इसको ऐड कर लो, उस लिस्ट में नहीं होगा, ठीक है। टॉलेमी ने एल्मागेस्ट लिखा है, यहाँ पे आप देख सकते हो, साथ ही साथ the geography, the optics, the Tetrabiblos लिखा है। प्लीनी ने हिस्टोरिया नेचुरेलिया लिखा है, स्ट्रेबो ने ज्योग्राफिका या ज्योग्राफिकल ट्रिटीज और हिस्टोरिकल मेमोरी लिखी है तिरालीस वॉल्यूम्स में, ठीक है, ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। सॉरी, इसके बाद आपका नेक्स्ट क्या है, इंडियन में देखेंगे तो आर्यभट्ट ने, सॉरी आर्यभट्ट ने क्या लिखा है यहाँ पे, आर्य सिद्धांत लिखी है, सॉरी, तो ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है, ठीक। नेक्स्ट क्या है आपका, ये आप यहाँ पे देख सकते हो, पोसिडोनियस के बारे में भी पढ़ाया गया है जिन्होंने ओशियन लिखी है, और यहाँ पे हिपोक्रेट्स हैं जिन्होंने जिन्होंने एयर वाटर और प्लेसेस बुक लिखी है, ये आपको यहाँ से पढ़ाया गया है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। आई थिंक ये लास्ट हो काश, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या दिया गया है, मैच दी फॉलोइंग है, प्रैक्टिकल से ही क्वेश्चन है, यहाँ पे ध्यान से समझेंगे, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। मेथड दिया और कैरेक्टरिस्टिक। मीन क्या होता है, माध्य किसको कहते हैं, जो आपको आ, क्या होता है अगर आप निकालोगे तो मीन क्या है, सब लोग बताएं, ठीक है। मीन क्या है आपका, based on mathematical, sound mathematical, ठीक है, सेकंड ऑप्शन। मीडियन क्या होता है आपका, मीडियन वो जो आपको डेटा को दो पार्ट में डिवाइड कर दे, ठीक, ठीक है, तो आपके डेटा को दो पार्ट में डिवाइड कर दे वो मीडियन कहलाता है। मोड क्या होता है, जो सबसे ज़्यादा बार रिपीट होता है, तो आपका मोड क्या है, फर्स्ट ऑप्शन। और स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, स्क्वायर रूट ऑफ वेरिएंस, ठीक है, तो आपका यहाँ पे थर्ड ऑप्शन हो जाएगा और ये फर्स्ट, तो दो चार एक तीन देख लो कहाँ पे है, दो चार एक तीन, ये ऑप्शन हो जाएगा। एलिमिनेशन भी लगा सकते हो, पर मुझे अभी जुकाम काफ़ी ज़्यादा हो गया है इसलिए मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ, ठीक है। तो ये आपको यहाँ से जानना है, आई थिंक इतना ही है, ठीक। तो ये आपको यहाँ पे क्या है, ठीक, आज के लिए इतना ही था। और आ, क्या कहते हैं आप, आ, हाँ, CUET PG 2023 के जो 75 क्वेश्चन थे, 74 ही थे, एक को ड्रॉप कर दिया गया है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे जानना है। चाइनीज़ का भी आएगा क्या? चाइनीज़ भी है, चाइनीज़ में बहुत ज़्यादा नहीं है, कभी क्वेश्चन आया नहीं है, मैंने कभी चाइनीज़ ज्योग्राफर का कंट्रीब्यूशन से क्वेश्चन नहीं आया है, ठीक। अरब्स का क्वेश्चन आएगा तो हम अरब्स के बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। उस पर आपको पहले भी वीडियो मिलेगा, पहले भी कुछ एक डेढ़ महीने पहले भी मैंने लेक्चर्स लिए हैं, तो ज्योग्राफिकल थॉट के क्वेश्चन होंगे वहाँ पर आपको बताया गया है, ठीक है। इसके अलावा आपके कोई कॉज एंड इफेक्ट नहीं होगा, डिग्री ऑफ ओरिएंटेशन शो करता है, आई डोंट नो क्या कहना चाह रहे हैं। ओके, आकांक्षा कह रही हैं sir joining the fiducial mark give us principal points not conjugate principal point. हाँ बिल्कुल सही है, आप फिड्यूशियल मार्क को ज्वाइन करोगे तो आपको प्रिंसिपल पॉइंट मिलता है, conjugate principal point fiducial mark को ज्वाइन करने से नहीं होता है, ठीक है, ये चीज़ है। Okay, I will check it Akanksha, मैं इस क्वेश्चन पे देखूंगा और अगर कुछ गल, गलत होगा, हो सकता है गलती हो गई हो मेरे, मतलब आई एम आल्सो स्टूडेंट, अगर गलती हो गई होगी तो आई विल चेक इट और हम उस पर कल जो सही एक्सप्लेनेशन होगा वो हम देखेंगे, ठीक है। इसके अलावा किसी का कोई जेन्युइन क्वेश्चन है?
I understand जो लोग बोल रहे हैं बाइलिंगुअल यूज़ करो, पर मैं आपको बता दूं जनरली मेरा बैकग्राउंड क्या है, ENGLISH है, ठीक है, HINDI बैकग्राउंड है नहीं, फिर भी मैंने बहुत इंप्रूव किया है। बहुत सारा जो कंटेंट है वो HINDI में गूगल या नेट पे अवेलेबल नहीं होता है, इसलिए HINDI का बहुत जगह कंटेंट नहीं मिलता है, ठीक है, इसलिए आपको वो चीज़ें नहीं ला पा रहे हैं। और अगर मैं सेम चीज़ को दो बार ENGLISH और HINDI में रिपीट करता हूँ तो बहुत टाइम भी लग जाता है, तो इसलिए थोड़ा एक झांकी टाइप का आपको एक शोध कर दिया जाता है, बाकी आपको करना है। अभी देखो मैं आपको बहुत क्लियर कट करूँ, now you are trying to prepare, मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ HINDI वो है, HINDI तो मेरी लैंग्वेज ही है, HINDI बेल्ट का ही हूँ मैं, लेकिन क्या है आप यूनिवर्सिटीज़ पे आओगे तो प्रोफेसर से आप बहस नहीं कर पाओगे कि सर HINDI में ही पढ़ाइए, कुछ नहीं होगा, ठीक है। आप बोलोगे सेमेस्टर खत्म हो जाएगा, उनका कुछ नहीं होने वाला है। तो बेटर है कि मतलब HINDI के एक बहुत लिमिटेड प्रोफेसर है, तो आप बाइलिंगुअल दोनों लैंग्वेजेस को लेकर चलो, बेटर है, आपको टर्मिनोलॉजीज पता होनी चाहिए, ठीक है। तो इसलिए आप वो कह रहा हूँ, मेरे से तो कह लोगे कुछ हो, मैं थोड़ा बहुत इंप्रूव कर लूँगा, प्रोफेसर्स तो अपने उसमें सेचुरेशन में है, वो क्या इंप्रूव करेंगे, कुछ नहीं, ठीक, ये चीज़ें हैं। तो आज के लिए इतना ही, और होपफुली आपको समझ में आया होगा। Thank you so much, it means a lot. और आ, मैं समझ रहा हूँ, मैं सबसे ज़्यादा मैसेज देख पा रहा हूँ आपको जीआईएस रिमोट सेंसिंग प्रैक्टिकल के सेक्शन से कि सर उसको पढ़ा दीजिए, सर उसको पढ़ा दीजिए, हमें कंटेंट नहीं मिल रहा है। तो एक आप सब लोग चैट बॉक्स पे अगर आपको लग रहा है कि रिमोट सेंसिंग और जीआईएस वगैरह को पढ़ना है, ठीक है, तो आप मुझे बता सकते हैं। अगर फ्राइडे को हॉलीडे होगी महाशिवरात्रि को, तो हम उस पर मैं मे भी आपको एक डेढ़ घंटे का लेक्चर लाइव सेशन ले पाऊँ, तो आपके कुछ चीज़ों को मैं सॉल्व कर पाऊँ, ठीक। आप सब लोग चैट बॉक्स पर लिखेंगे तो मैं समझ जाऊँगा। Okay, so that's all for today. जय हिंद, जय भारत।